हेलो गाइस, तो क्या हाल चाल है आप लोगों का। तो आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ chat gpt से प्रो टेक्निक। आपने chat gpt को तो यूज करना है, लेकिन मैं इसकी आपको प्रो टेक्निक बताऊंगा कि किस तरह chat gpt से आप ह्यूमन जनरेटेड कंटेंट लिखवा सकते हैं, अपने यूट्यूब की स्क्रिप्ट पूरी लिखवा सकते हैं, वेबसाइट की डिजाइनिंग कर सकते हैं, उसकी कैटेगरीज डिफाइन कर सकते हैं। मतलब ईच एंड एवरीथिंग आप chat gpt से जो कुछ भी कर रहे हैं उससे आपको वन थाउजेंड गुना बेटर रिजल्ट मिलेंगे। या आप इसको समझ सकते हैं chat gpt को प्रो वर्जन में यूज करना, ठीक है। ये आपको यूट्यूब पे किसी ने भी नहीं बताया होगा। चलिए चलते हैं हम अपनी वीडियो की तरफ। तो सबसे पहले आपने आ जाना है यहाँ पर गूगल क्रोम में, अपना अपना गूगल क्रोम ओपन कर लेना है। यहाँ पर आने के बाद आपको सबसे पहले किस चीज की जरूरत होगी, आपने यहाँ पर थ्री डॉट पे चले जाना है। यहाँ पर आपने एक्सटेंशन के ऊपर क्लिक करना है, आपने चले जाना है एक्सटेंशन के ऊपर और वेब स्टोर में आपके पास आ जाएगा वेब स्टोर। यहाँ पर आपने सर्च कर लेना है A P R I M, आपने सर्च कर लेना है A I P R M. A I P R M को आप ऐसे सर्च करेंगे। सर्च करने के बाद आपके सामने जो क्रोम एक्सटेंशन आएगी, पहली पहली क्रोम एक्सटेंशन को आपने ऐसे क्लिक करना है, इसको ऐड टू क्रोम कर लेना है। ऐड टू क्रोम करेंगे, जैसे ही आप इसको कर लेंगे ये आपके पास यहाँ पर एग्जिस्ट हो जाएगी। जैसे ही आप यहाँ पर लग जाएगी, आपने अपने chat gpt को ओपन कर लेना है, या फिर chat gpt खुद ही आपके पास ओपन हो जाएगा। chat gpt जब आपके पास ओपन हो जाएगा तो यहाँ पर आपको कोई भी चीज नजर नहीं आ रही होगी, ये आपके पास नॉर्मल chat gpt आपके पास ओपन है। तो फिर आपने क्या करना है, आपने करना है यहाँ पर जाने के बाद ने A I P R M for chat G P T को पिन कर लेना है। जैसे ही हम इसको पिन करेंगे उसके बाद हम अपने chat gpt को जब ओपन करेंगे तो जैसे ही हमारा chat gpt ओपन होगा तो फिर आप अपने रिजल्ट देखिएगा। तो जैसे ही आप chat gpt को ओपन करेंगे आपके पास chat gpt कुछ इस तरह का शो होगा, जो कि बहुत ही यूनिक किस्म का शो हो जाएगा। इसमें वो आपको बने बनाए प्रॉम्प्ट देंगे। इसमें टोटल कितने प्रॉम्प्ट हैं, चार हज़ार चार सौ तीस प्रॉम्प्ट हैं। रोज के रोज इसमें प्रॉम्प्ट का इजाफा हो रहा है, लेकिन मैं जो आपको सजेस्ट करूंगा आपने वो वाले प्रॉम्प्ट यूज करने हैं जिसमें सबसे ज्यादा लोगों ने देखा हो, जिसमें ज्यादा अपना कंटेंट जनरेट किया हो, कमेंट्स किए हो, लाइक किए हो, तो आपने उनको ही फॉलो करना है और उनके ऊपर ही यूज करना है। मिड जनरी एक बहुत कंप्लीट वेबसाइट है जिसमें ब्लॉगर या कंटेंट राइटर या आर्टिकल राइटर अपनी पिक्चर को जनरेट करते हैं, वो उनके अंदर प्रॉम्प्ट लिखते हैं। तो उस प्रॉम्प्ट को फाइंड करने के लिए या उस बहुत ही यूनिक प्रॉम्प्ट लिखने के लिए आप इस प्रॉम्प्ट का यूज कर सकते हैं। इसको आपने यूज कैसे करना है, मैं आपको एक यूज करके दिखा देता हूं कि आपने जैसे ये ह्यूमन रिटर्न कंटेंट है, आप वैसे chat gpt पे लिखवाएंगे आपको वो सिंपल किस्म का कंटेंट लिख के देगा, लेकिन जैसे ही आप इसको क्लिक करेंगे, जैसे मैंने इसको क्लिक किया तो ये यहाँ पर आ गया। अब नीचे वो कह रहा है कि इंटर कीवर्ड आर्ट टाइटल, तो आपने यहाँ पर अपना कोई भी आर्टिकल देना है। मैसेज जैसे मैं कोई भी कीवर्ड दे देता हूँ, जैसे what is, जैसे मैंने दे दिया what is automation, ये मेरा हो गया क्या कीवर्ड। अब इसके ऊपर मैं लिखूंगा तो हमारे पास जो आर्टिकल जनरेट होगा वो ह्यूमन ऑप्टिमाइज तो होगा, लेकिन मैं आपको यहाँ पर क्लिक करके दिखाता हूँ कि वो ह्यूमन ऑप्टिमाइज होगा, लेकिन होगा किस तरह का। उसमें वो हेडिंग जो जनरेट करेगा वो आपकी जिस तरह प्योर आपने ऑन पेज एसईओ करनी होती है, बिल्कुल कंप्लीट आपको वो आर्टिकल राइट करके देगा, जिसमें बकायदा हेडिंग्स होंगी, उसके अंदर टेक्स्ट उतना ही होगा जितना हमें रिकमेंड किया गया होता है। तो ये मतलब कंप्लीट सौ परसेंट ह्यूमन आर्टिकल आपको बना के देगा। तो आप यहाँ से प्रो वर्जन की टेक्निक को यूज करके अपने पूरे आर्टिकल को देख सकते हैं। जैसे यहाँ पर देखें उसने पूरा आर्टिकल आपको जनरेट करके दे दिया है। तो ये देखें उसने आउटलाइन तक जनरेट कर दिया है, ये आपकी आउटलाइन होगी। उसके बाद ये उसने पूरा आर्टिकल जनरेट किया है तमाम हेडिंग के साथ, उसने कंक्लूजन भी दे दी है, फेक सेक्शन भी आपको बना के दे दिया है। ठीक है, तो ये आप पूरा आर्टिकल को यूज कर सकते हैं। उसके बाद हम कुछ और चीज ले लेते हैं। जैसे मैंने एक न्यू चैट ओपन की तो ये हो गया हमारा आर्टिकल जनरेट। इसके अंदर और भी बहुत सारे स्क्रिप्ट हैं, जैसे आप देख सकते हैं आपको एसईओ ऑप्टिमाइज आर्टिकल लिख के देगा, मिड जनवरी के प्रॉम्प्ट लिख, लिख के देगा, write best article to rank on Google, Google में रैंक करने के लिए आर्टिकल आपको लिख के देगा, आउट रैंक आर्टिकल को ऑप्टिमाइज करके आर्टिकल को दोबारा से जनरेट करके देगा, यूट्यूब की स्क्रिप्ट दे देगा, आपको कैलेंडर के हिसाब से दे देगा। तो यहाँ पर मैं आपको जो एक और चीज बताने जा रहा हूं, आपने करना है साइलो, यहां पर आ जाएगा silo structure, create a content from from specific pillar content. इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आप अपनी वेबसाइट का कीवर्ड देंगे तो वो आपको आपके वेबसाइट के मुताबिक एक पिलर कंटेंट के बारे में पूरा एक कंप्लीट स्ट्रेटजी बना के देगा कि आप अपने ब्लॉग को, आप अपनी वेबसाइट में जो जो ब्लॉग लिखने जा रहे हैं उसके लिए एक पिलर कंटेंट का पूरा स्ट्रक्चर क्रिएट करके देगा। तो साइलो स्ट्रक्चर के बारे में मैं आप लोगों को ये बता रहा था कि साइलो स्ट्रक्चर के अंदर हमने ये काम करना है कि इसमें वो आपकी पूरी वेबसाइट का डिजाइन बिल्ड करके देगा। तो ये कैसे काम करेगा, आपने इसके ऊपर ऐसे क्लिक करना है तो ये यहाँ पर आपके साथ सामने साइलो स्ट्रक्चर का प्रॉम्प्ट यहाँ पर रेडी होके आ जाएगा। आपने सिर्फ और सिर्फ अपनी वेबसाइट के बारे में सिर्फ एक वर्ड लिखना है, या आपकी वेबसाइट के डोमेन का नाम लिख देना है, या अपनी वेबसाइट का कीवर्ड लिख देना है। मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, जैसे ऑटोमेशन लिख देता हूँ। मैंने सिर्फ ऑटोमेशन का वर्ड लिखा है। यहाँ पर मैं इसके ऊपर क्लिक करूंगा तो ये आपकी वेबसाइट की पूरी कैटेगरीज बना के दे देगा कि आपकी पूरी वेबसाइट का स्ट्रक्चर कैसा होगा, उसके अंदर कौन कौन सी कैटेगरी आएंगी, आप किस किस के ऊपर काम कर सकते हैं और उस कैटेगरीज के अंदर सब कैटेगरीज क्या होंगी। मतलब ये आपकी पूरी वेबसाइट का स्ट्रक्चर बिल्ड करके दे देगा। ठीक है, तो यहाँ पर अब आप देखें कि इसने होम पेज क्रिएट किया है। वो होम पेज में बता रहा है कि आप ऑटोमेशन के बारे में इंट्रोडक्शन देंगे, उसके बेनिफिट्स बताएंगे और कॉन्टैक्ट अस होएगा आपके पास होम पेज के अंदर। फिर ऑटोमेशन की टाइप्स वो बता रहा है, industrial, home automation, business automation, ये आपकी कैटेगरीज बना रहा है जो कि आप बहुत देर बाद जाके सोचते हैं। उसने आपको कैटेगरीज बना दी, उसके अंदर सब कैटेगरी और सब कैटेगरी के अंदर और सब कैटेगरी बना दी है, जो कि आप देख सकते हैं कि उसमें आपने कौन कौन से आर्टिकल लिखने हैं, फिर उसके अंदर आप कौन से आर्टिकल डालेंगे। ठीक है, ऑटोमेशन टेक्निक के बारे में बता दिया है उसने, ऑटोमेशन सोल्यूशन का कैटेगरीज बना दी हैं, इंडस्ट्री स्पेसिफिक ऑटोमेशन बना दिया है, ट्यूटोरियल एंड how to, उसके बाद automation case studies, news and updates, resources, और उसने फेक सेक्शन भी एंड में जाके बना दिया है, जो कि आप लोगों की वेबसाइट में बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो ये कंप्लीट डिटेल उसने आपको साइलो स्ट्रक्चर में दे दी है। तो इसके अंदर और भी बहुत सारे प्रॉम्प्ट हैं जो कि आप लोग यूज़ करके chat gpt को सौ परसेंट यूनिक बना सकते हैं और इससे Pro Technique को यूज़ करके अपने कंटेंट को, अपने यूट्यूब को, मतलब आप किसी भी चीज़ के ऊपर आप काम कर रहे हैं तो अपने काम को आप सौ परसेंट नहीं वन थाउजेंड परसेंट इन्हांस कर सकते हैं। तो ये आप लोगों ने यूज करना है और अगर आपको ये चीज़ अच्छी लगे तो प्लीज़ इस वीडियो के नीचे आप कमेंट्स करके लाजमी बताइएगा। तो हम मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में।